नमस्कार साथियों, मैं sawai singh एक बार पुनः आपका anvira education YouTube channel के माध्यम से हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। साथियों, भले ही मुश्किल का दौर है, महामारी का समय है, लेकिन अपनी को तैयारी उच्च कोटि की करनी है, चाहे भले ही लोग हमें पागल कहे, दीवाना कहे। इसके लिए दो काव्यांश के लाइन में आपके सामने ज़रूर रखना चाहूँगा, जो मैंने लिए हैं डॉक्टर कुमार विश्वास के काव्यांश से, जो हिंदी साहित्य के क्षेत्र में एक उत्कृष्ट नाम माना जाता है डॉक्टर कुमार विश्व विश्वास। लेकिन कुमार विश्वास का जो ये काव्यांश के दो लाइन में आपके सामने रखने जा रहा हूं साथियों, इसका जुड़ाव अपने को केवल और केवल अपनी तैयारी और सफलता से ही रखना है। तो कुमार विश्वास ने अपने काव्यांश जो सबसे बेस्ट उनकी रचना देखने को मिलती है वो ये है कि कोई दीवाना कहता है, कोई पागल समझता है, मगर धरती की बेचैनी तो बस बादल समझता है। तो अपने को जो सफलता प्राप्त करनी है उसके लिए केवल अपने को ही बेचैन रहना है, चाहे लोग हमें दीवाना कहे या पागल कहे। प्यारे साथियों, आज हम पढ़ने वाले हैं राजस्थान के जनपद के बारे में। कमेंट्स बॉक्स के जरिए जो भी अपने जितने भी कंपटीशन धारी हैं उन्होंने मेरे को ये कंपटीशन जो आपके कमेंट्स के माध्यम से इस क्लास के बारे में सजेशन किया था, तो श्योर आपके सामने तैयार है राजस्थान के जनपद। साथियों, बहुत सारे सवाल जनपद से निकल कर आते हैं, जैसे भारत के 16 महाजनपद, 16 महाजनपदों की डिटेल किस में पढ़ने को मिलती हैं, या फिर 16 महाजनपद या जनपदों का जो शासन प्रक्रिया है वो कितने भाग, अर्थात जैसे राजतंत्रात्मक और गणतंत्रात्मक। गणतंत्रात्मक शासन प्रणाली होती थी तो उसकी सभा को क्या कहते हैं, उनके अंदर जो चुनाव होते हैं उनको क्या कहा जाता है, ये जो सारे के सारे जन पदाधिकारी जो बैठते हैं इनकी बैठक व्यवस्था को क्या कहा जाता है, ऐसे सवाल निकल कर आते हैं जो हम भारत के प्रमुख जनपदों के अंदर देखेंगे। आज हम पढ़ने वाले हैं राजस्थान के जनपदों के बारे में। अब राजस्थान के जनपद पढ़ना शुरू कर रहे हैं हम साथियों, लेकिन अपने को सबसे पहले जनपद किसे कहते हैं इसकी परिभाषा के बारे में जानना है। जनपद किसे कहा जाता है तो सुनिए आप, ऐसा भूखंड, ऐसा भूखंड, ऐसा भूखंड जहां कोई जन, ऐसा भूखंड जहां कोई जन। अब जन में कौन-कौन आते हैं? जन में कुल भी आता है, जन में वंश भी आता है, जन में जाति भी आती है, जन में मेल भी आता, फीमेल भी आता है। सुनिए, ऐसा भूखंड जहां कोई जन अपना पांव रखता है, अपना पांव रखता है, पांव रखता है तथा वहीं पर बस जाता है, वहीं पर बस जाता है, बस जाता है जनपद कहलाता है। क्या कहलाता है? जनपद कहलाता है। जनपद कहलाता है। तो साथियों सवाल पूछा जा सकता है कि भारत के टोटल ऑल ओवर या राजस्थान के जो जनपद हैं उनका समय क्या देखने को मिलता है? तो समय देखने को मिलता है 600 ईसा पूर्व से लगाकर 340 ईसा पूर्व के दरमियान इन महाजनपदों का उदय हुआ। और मोटा मोटी तौर पर देखा जाए तो जैन धर्म व जैन धर्म व बौद्ध धर्म, जैन धर्म व बौद्ध धर्म के विकास के समय ही इन महाजनपदों का उदय हमें देखने को मिलता है। आगे बढ़ते हैं, राजस्थान के जनपद पढ़ रहे हैं हम, तो राजस्थान के जनपदों की डिटेल हम शुरू करने जा रहे हैं। राजस्थान में जनपदों का उदय कब हुआ था, किस काल से माना जाता है, किस कंडीशन में ये उदय होना बताया जाता है, इसके बारे में भी हम जानकारी ले लेते हैं। राजस्थान में जनपद, राजस्थान में जनपद, राजस्थान में जनपद। अब राजस्थान में जनपदों का उदय कब से माना जाता है साथियों? तो वैदिक काल के विकास के दौरान, वैदिक काल, वैदिक काल के, वैदिक काल के विकास, वैदिक काल के विकास के दौरान, वैदिक विकास के दौरान राजस्थान में जनपदों का उदय हुआ। वैदिक काल के विकास क्रम के दौरान ही राजस्थान के जनपदों का उदय होना बताया जाता है। साथियों अगर आपको वैदिक काल का समय पूछ लिया जाए तो टोटल ऑल ओवर समय बताया जाता है 1500 ईसा पूर्व से लगाकर ये बताया जाता है 600 ईसा पूर्व तक। चूंकि मैंने आपके ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल इन दोनों का समय जो है कंबाइंड साथ में लिख दिया है, चूंकि जनपदों का जो समय देखने को मिलता है वो आपके 600 ईसा पूर्व से लगाकर 340 ईसा पूर्व के दौरान ही समय बताया जाता है। अब हम बात करते हैं राजस्थान के जनपदों के बारे में। अब राजस्थान के जनपदों के बारे में डिटेल हमें पढ़नी है तो साथियों राजस्थान में जनपदों का विकास कैसे हुआ तो बताना चाहूंगा कि राजस्थान में यूनानी, यूनानी आक्रमण, यूनानी आक्रमण किसके आक्रमण? यूनानी आक्रमण के कारण, के कारण दक्षिणी पंजाब, यूनानी आक्रमण के कारण दक्षिणी पंजाब की, दक्षिणी पंजाब की शिवी, मालव, अर्जुनायन, शिवी, मालव, अर्जुनायन आदि जातियां, आदि जातियां, आदि जातियां जो अपने शौर्य, आदि जातियां अपने शौर्य व बलिदान के लिए, बलिदान के लिए, आदि जातियां अपने शौर्य और बलिदान के लिए जानी जाती थी। वह आदि जातियां जो अपने शौर्य और बलिदान के लिए, के लिए प्रसिद्ध भी बताई जाती हैं, के लिए प्रसिद्ध थी, जो राजस्थान में आकर बसी, जो राजस्थान अर्थात राजपुताने में आकर बसी, राजस्थान में आकर बसी, राजस्थान में आकर बसी और राजस्थान में जनपदों का उदय हुआ और जनपदीय, जनपदीय व्यवस्था का सूत्रपात हुआ। और यहीं से जनपदीय व्यवस्था, यहीं से जनपदीय व्यवस्था का क्या माना जाता है साथियों, सूत्रपात माना जाता है। अब हम शुरू करने जा रहे हैं राजस्थान के जनपदों के बारे में। तो राजस्थान के जनपदों की डिटेल जो हम पढ़ने जा रहे हैं साथियों, तो इसमें सबसे पहले जो डिटेल हम पढ़ने वाले हैं वो हैं आपके जांगल। जांगल जनपद के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो जांगल जनपद के बारे में पढ़ रहे हैं तो सबसे पहला पॉइंट आता है क्षेत्र, अर्थात जांगल जनपद जो है इसका विस्तृत क्षेत्र कहाँ कहाँ बताया जाता है, तो इनमें नाम आता है जोधपुर, जोधपुर का उत्तरी भाग प्लस बीकानेर, जोधपुर और बीकानेर का जो भाग है ये बताया जाता है जांगल प्रदेश के लिए। जांगल प्रदेश के लिए नाम बताया जाता है। चूंकि नाम जो मिला है जांगल प्रदेश, ये नामकरण किस काल में हुआ है तो बताना है महाभारत काल। महाभारत काल, महाभारत काल में जांगल जनपद का नामकरण सामने हमें देखने को मिलता है। कोई महाजनपद सॉरी महाभारत काल का समय पूछना चाहे तो बताया जाता है आपके 1200 ईसा पूर्व, सॉरी 1100 ईसा पूर्व बताया जाता है महाकाव्य काल, जिसमें रामायण और महाभारत की रचना का दौर चलता है। अब हम बात करते हैं ये जो जांगल जनपद हम पढ़ रहे हैं इनके अन्य नाम हमें कौन-कौन से देखने को मिलते हैं, तो साथियों जांगल जनपद के अन्य नाम कुरु जांगला, कुरु जांगला व माद्रे जांगला के नाम से इसे जाना जाता है। एक नाम कुरु जांगला और दूसरा नाम बताया जाता है माद्रे जांगला। कई बार इसकी राजधानी से संबंधित भी सवाल पूछ लिया जाता है। तो कुरु जांगला या जांगला या जांग माद्रे जांगला जो है, इसकी राजधानी हमें कौन सी देखने को मिलती है? तो राजधानी बताई जाती है अहिछत्रपुर। अहिछत्रपुर इसकी राजधानी देखने को मिलती है, जो वर्तमान में नागौर कहलाती है। नागौर में कौन सा वंश पनपा? तो यहाँ पर राठौड़ वंश पनपा, जो बल्लू खां चांपावत और अमर सिंह राठौड़ की शौर्य गाथाओं से गुंजायमान देखने को मिलता है। अब हम बात करते हैं विशेष जानकारी जंगल जनपद के बारे में। तो विशेष जानकारी के अंदर मैं बताना चाहूंगा कि बीकानेर नरेश, बीकानेर नरेश, बीकानेर नरेश जो हुए हैं, उन्होंने अपने नाम से पहले इस क्षेत्र का नाम अर्थात सरनेम के तौर पर रखा और यहाँ के जो राजा हुए हैं ये अपने आप को या फिर इन्हें जांगलधर बादशाह के नाम से जाना जाता था। इन्हें जांगलधर बादशाह के नाम से जाना जाता था। चूंकि अगर जांगल जनपद जो है इनके बारे में और जानकारी ले तो बात करते हैं बीकानेर के राज चिन्ह के बारे में। बीकानेर राज चिन्ह, बीकानेर का जो राज चिन्ह हमें देखने को मिलता है इसमें शब्द अंकित हैं जे जंग जंगलधर बादशाह, जे जंगल, जे जंगलधर बादशाह के नाम से इन्हें जाना जाता है। जे जंगलधर बादशाह के नाम से जाना जाता है। जंगल जनपद जो है इनकी डिटेल हमने सविस्तार साथियों देख लिए, इससे बार अपना एक भी सवाल नहीं जाने वाला है। जंगल जो है इसमें जोधपुर का उत्तरी भाग और संपूर्ण बीकानेर का क्षेत्र हमें देखने को मिलता है। नामकरण कब होना बताया जाता है? तो नामकरण बताया जाता है महाकाव्य काल अर्थात महाभारत काल में इसका नामकरण हमें देखने को मिलता है। अब हम बात करते हैं नंबर दो, दूसरा जो जनपद है उसके बारे में पढ़ने वाले हैं साथियों। तो दूसरा जो जनपद है इसे कहा जाता है आपके मत्स्य, मत्स्य जनपद। मत्स्य जनपद के बारे में जानकारी ले लेते हैं। तो बात करते हैं क्षेत्र की कि मत्स्य जनपद जो है यह कहां से कहां तक फैला हुआ था, सवाल पूछा जा सकता है। तो मत्स्य महाजनपद जो है आधुनिक जयपुर, आधुनिक जयपुर, आधुनिक जयपुर के आसपास, आधुनिक जयपुर के आसपास प्लस और कहां से कहां क्षेत्र विस्तृत बताया जाता है, तो नाम आता है अलवर, सॉरी नाम आता है आपके अलवर। और दूसरा जो नाम देखने को मिलता है जिले का, उसका नाम है भरतपुर। भरतपुर और अलवर के क्षेत्रों के ऊपर भी विस्तृत जनपद बताया जाता है मत्स्य महाजनपद। मत्स्य जनपद का क्षेत्र देख लिया तो अब हम बात करते हैं इसका विस्तार। विस्तार कहां से कहां तक देखने को मिलता है, तो चंबल नदी, चंबल की पहाड़ियां, चंबल की पहाड़ियां जो बीहड़ क्षेत्र बताया जाता है, जो आपके डाकुओं के लिए शरणा शरणा शरण स्थल के रूप में जाना जाता था, जहां की सबसे प्रसिद्ध जो डाकू बताई जाती हैं आपके, उसका नाम बताया जाता है फुल्लन देवी। अगर पूछ ले फुल्लन देवी के जीवन से संबंधित पिक्चर जो किसके द्वारा निर्माण की गई थी, अमिताभ बच्चन ने इसको डायरेक्ट किया गया था। और ये जो पिक्चर बनी है बैंड किस नाम से जानी जाती है, तो इसका नाम बताया जाता है बैंडिट क्वीन। तो चंबल की पहाड़ियों से सरस्वती नदी तक विस्तृत, चंबल की पहाड़ियों से सरस्वती नदी तक विस्तृत जो जनपद देखने को मिलता है, इसकी राज, इसका नाम बताया जाता है मत्स्य महाजनपद। अब हम बात करते हैं इसकी राजधानी के बारे में। मत्स्य महाजनपद की राजधानी बताई जाती है आपके विराट नगर। विराट नगर जिसे बेराट के नाम से भी जाना जाता है, जो आधुनिक दिल्ली के आसपास पड़ता था। चूंकि विराट नगर जो है साथियों, ये महाभारत काल के अंदर एक क्षेत्र हुआ करता था, शासकीय क्षेत्र हुआ करता था आपके विराट नगर। थोड़ी सी डिटेल हम बात कर लेते हैं बेराट के बारे में, लेकिन विराट नगर की क्या ऐतिहासिक जानकारी हमें देखने को मिलती है, तो साथियों महाभारत काल में पांडवों ने जहां अपना अज्ञातवास बिताया है उसे विराट नगर के नाम से जाना जाता है। अज्ञातवास का मतलब होता है तेरहवां वर्ष। तेरहवां वर्ष कहां बिताया? विराट नगर में। और बात करें अगर मौर्य काल की, तो सम्राट अशोक का बाबरू का शिलालेख, दो बाबरू जो दो शिलालेख मिले हैं बेराट से, और दोनों की अगर खोज की बात करें तो कैप्टन जो अंग्रेज अधिकारी को नाम आता है, एक का नाम कालाइट और दूसरे का नाम बताया जाता है कैप्टन बर्ट। इन दोनों के द्वारा ये खोजा गया था, जिसमें एक तांबे के कलश के अंदर अस्थियां रखी हुई मिली थी, मौर्यकालीन मुद्राएं मिली थी। चूंकि बेराट जहां से बाबरू का शिलालेख मिला, कहां क्या मिला है?
बाबरू का शिलालेख। अब बाबरू का शिलालेख ही वह शिलालेख है जिससे जानने को मिलता है सम्राट अशोक बौद्ध धर्मी था। किस धर्म को मानने वाला था? बौद्ध धर्म को अंगीकार करने वाला बताया जाता है आपके सम्राट अशोक को। अब हम बात करते हैं इसकी और ऐतिहासिक जानकारी। तो महाभारत काल, महाभारत काल, महाभारत काल का एक प्रसिद्ध शासक हुआ था इस क्षेत्र का, जिसका नाम बताया जाता है सहाज। अब सहाज क्यों इंपॉर्टेंट है इतना? तो सहाज का जुड़ाव बताया जाता है दस राज्ञीय युद्ध से। दस राज्ञीय युद्ध, ये युद्ध जो है ये ऋग्वैदिक काल का प्रसिद्ध युद्ध था, जिसे दस राज्ञीय युद्ध के नाम से जाना जाता है। इसकी ओरल में आपको संक्षिप्त मौखिक जानकारी देता हूं आपको दस राज्ञीय युद्ध की। ये जो युद्ध है ये आपके पुरुषनी अर्थात रावी नदी के किनारे लड़ा गया था। इसमें दो पक्ष आमने सामने, लेकिन एक पक्ष में राजा सुदास था भरतवंशी, और दूसरी तरफ थे दस जन के कबीले। अब ये दस जन के कबीलों के अंदर सहज का नाम हमें देखने को मिलता है। चूंकि इस तो साथियों दस रागी जो युद्ध है ये आपके ऋग्वैदिक काल का प्रसिद्ध युद्ध बताया जाता है, जिसमें विक्ट्री प्राप्त हुई थी आपके राजा सुदास को। और शाहज जो शासक बताया जाता है इस क्षेत्र का, इसे पराजित होना पड़ा था। वापस एक बार कंठस्थ कर लेते हैं साथियों, जिसमें राजस्थान के जनपद, तो जनपद की मैंने डेफिनेशन बताई है, समय बताया है, समकालीन जो धर्म चले थे उनके बारे में बताया था, साथ ही राजस्थान में जनपदों का विकास किस काल से माना जाता है ये भी हमने कंठस्थ किया, साथ ही राजस्थान में जनपदों का उदय किस कंडीशन में हुआ था ये भी चीज़ मैंने आपको जरूर बताई। और तीन प्रमुख जातियां शिवी, मालव, अर्जुनायन, इनके साथ में अन्य क्षेत्र भी बताए जाते हैं, जैसे काक है, खरपरिक है, अर्जुनायन है, मालव है, इनके बारे में भी डिटेल हमें पढ़ने को मिलती हैं। जो अपने शौर्य बलिदान के लिए प्रसिद्ध थी वो राजस्थान में आकर बसी और राजस्थान में जनपदीय व्यवस्था का सूत्रपात शुरू होना बताया जाता है। साथियों ने संपूर्ण हमने जांगल जनपद की डिटेल पढ़ी, साथ ही मत्स्य जनपद की डिटेल भी हमने यहाँ पर पूरी की पूरी डिटेल सहित पढ़ी है साथियों। अब हम आगे बढ़ते हैं अगले महाजनपद सॉरी जनपद के बारे में। राजस्थान का जो अगला जनपद हमें देखने को मिलता है उसके बारे में हम जानकारी ले लेते हैं। तो राजस्थान का अगला जो जनपद हम पढ़ने वाले हैं मित्रों, उसका नाम बताया जाता है आपके सुरसेन। सुरसेन जनपद जो है इन्हें आपके यूनानी साहित्यों में किस नाम से जाना जाता था, कई सारे सवाल पूछे जाते हैं। राजधानी बताइए या पनपने वाले वंश का नाम भी बताइए, ऐसे सवाल निकल कर आते हैं। शुरू करते हैं हम नंबर तीन, शूरसेन।
शूरसेन। सूरसेन जनपद की डिटेल हम पढ़ने वाले हैं। तो सूरसेन जो हम पढ़ने वाले हैं साथियों, सबसे पहले बात कर लेते हैं क्षेत्र की। तो सूरसेन का जो क्षेत्र बताया जाता है आधुनिक ब्रज क्षेत्र, आधुनिक ब्रज क्षेत्र प्लस अगर बात करें राजस्थान की, तो राजस्थान के कौन-कौन से क्षेत्र इसमें देखने को मिलते हैं, तो नाम आता है आपके करौली, धौलपुर, एक करौली हो गया, दूसरा धौलपुर हो गया, तीसरा नाम बताया जाता है आपके जो आपके सूरसेन जनपद का, जिसका नाम भरतपुर के नाम से जाना जाता है, भरतपुर के नाम से जाना जाता है, जहां पर सूरसेन महाजनपद फला और फूला। अब सूरसेन महाजनपद जो है, यहां इसकी हम जानकारी ले लेते हैं राजधानी की। तो सूरसेन महाजनपद की जो राजधानी देखने को मिलती है, इसे मथुरा के नाम से जाना जाता है। लेकिन मथुरा जो है इसे यूनानी साहित्यों में, यूनानी साहित्य, यूनानी साहित्य जो है जो ग्रीक भाषा के अंदर लिखे गए, यूनानी साहित्यों में मथुरा को मेथोरा के नाम से जाना जाता है। क्या कहा जाता है इसको? मेथोरा के नाम से इसको उल्लिखित किया जाता है। बात करते हैं कि ये जो क्षेत्र है सूरसेनोई, जिसे यूनानी साहित्यों ने नाम सूरसेनोई भी कहा है, यहाँ पर वंश कौन सा पनपा है? तो यहाँ पर जो वंश पनपा है इसका नाम है यदुवंश। यदुवंश की शाखा में ही किसका, किस भगवान का जन्म बताया जाता है? श्री कृष्ण का। श्री कृष्ण का जन्म जन्म बताया जाता है यदुवंश। तो यदु अर्थात यदु ऑब्लिक यादव, यादव वंश ने किस क्षेत्र पर शासन किया था? तो नाम बताया जाता है सूरसेन। आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं अगली, अगले महाजनपद की, जो सबसे इंपॉर्टेंट महाजनपद देखने को मिलता है, नाम है शिवी। नाम बताया जाता है शिवी। और शिवी जो एक जाति है, और इसका अगर क्षेत्र देखने को मिले प्रारंभिक, तो प्रारंभिक इसका जो क्षेत्र देखने को मिलता है साथियों, हमें ये बताया जाता है आपके शिवपुर, सॉरी शोर को, दक्षिणी पंजाब, दक्षिणी पंजाब की एक जाति थी। बात अगर प्राचीन या प्रारंभिक इसकी राजधानी की करें साथियों, तो राजधानी बताई जाती है शिवपुर। शिवपुर जिसे शोरकोट के नाम से भी जाना जाता है। शोरकोट कहां पर पड़ता है? तो वर्तमान पाकिस्तान में। ये प्राचीन जानकारी शिवी जाति की, शिवी जाति की प्राचीन जानकारी मैंने बता दी साथियों। अनेकानेक आक्रमणों से त्रस्त होकर ये दक्षिण पर, दक्षिणी पंजाब की जाति जो कालांतर में शिवी जाति जो है यह कालांतर का मतलब होता है भविष्य, कालांतर का मतलब भविष्य, भविष्य में कालांतर में दक्षिणी पंजाब से निकलकर, दक्षिणी पंजाब से निकलकर, दक्षिणी पंजाब से निकलकर राजस्थान के मेवाड़ क्षेत्र में आकर बसी, मेवाड़ क्षेत्र में बसी। अब मेवाड़ इसका नाम क्यों बताया जाता है, जब हम राजपुताना इतिहास पढ़ेंगे तो डिटेल सहित इसको देखेंगे। मेवाड़ अर्थात मेदपात, पहाड़ों के पांव में बसे होने के कारण इसे मेवाड़ कहते हैं, इसे प्रागवाड़ भी कहते हैं, इसे शिवी भी कहते हैं, इसे नगरी भी कहते हैं, इसे मध्यमिका के नाम से भी जाना जाता है। तो राजस्थान में आकर अपना क्षेत्र शरणस्थली के रूप में इन्होंने पांव जमाए हैं मेवाड़ के अंदर। मैंने पहले बताया कि कोई भी जन, ऐसा भूखंड जहां कोई भी जन अपना पांव रखता है और वहीं पर सेटल्ड हो जाता है, बस जाता है साथियों, उसे जनपद कहते हैं। तो यहाँ राजपुताने के अंदर एक जाति आकर बस गई है। और राजस्थान के अंदर बात करते हैं राजस्थान, तो राजस्थान में जगह का नाम चित्तौड़, चित्तौड़ बताया जाता है, जिसे चित्रांगद मौर्य नामक मौर्य शासक ने चित्तौड़गढ़ का दुर्ग निर्माण करवाया था और प्रसिद्ध राजा हुआ मान मौर्य। मान मौर्य का जो शिलालेख है कर्नल जेम्स टोड के द्वारा राजस्थान से ले जाते समय जहाज में भारी वजन होने के कारण इसने जहाज से पानी में फेंक दिया, समुद्र में फेंक दिया था। डिटेल खत्म हो गई मौर्यों से संबंधित बात। मैं राजधानी की बताना चाहता हूं। अगर शिवी जनपद की बाद में जो राजधानी बनी है तो वो जगह बताई जाती है चित्तौड़गढ़ स्थित नगरी। नगरी जो है राजधानी हमें देखने को मिलती है आपके शिवी महाजनपद की। नगरी यहाँ की राजधानी हमें देखने को मिलती है। अगर पूछ ले कि शिवी महाजनपद जो है इसकी ऐतिहासिक जानकारी, ऐतिहासिक ऐतिहासिक जानकारी हमें कहाँ से पढ़ने को मिलती है, तो साथियों जानकारी के लिए बता देता हूं कि मेवाड़ क्षेत्र में शिवी जो जनजाति हैं इसके बहुतायत सिक्के भी खुदाई के दौरान मिले हैं। और लिखित साक्ष्य की बात करें साथियों तो ऐतिहासिक जानकारी में जगह का नाम होता बताया जाता है मंदसौर। मंदसौर के गुहा लेख, मंदसौर के जो गुहा लेख हैं जिनसे हमें डिटेल पढ़ने को मिलती है शिवी महाजनपद की। किसकी? शिवी महाजनपद की डिटेल पढ़ने को मिलती है। अब हम बात करते हैं शासन व्यवस्था की। शासन व्यवस्था मैं आपको संक्षिप्त में ओरल रूप में समझा देता हूं कि महाजनपद काल की जो शासन व्यवस्था है इसमें एक राजतंत्रात्मक था, दूसरा गणतंत्र।
भारत के जब महाजनपद पढ़ेंगे तो भारत के प्रमुख गणराज्यों के बारे में बात करेंगे, लेकिन अगर बात करें जनपदीय सभा, अब जनपद जो सारे के सारे मिलकर सभा करते थे तो सभा इनकी क्या कहलाती थी? साथियों कई बार सवाल पूछा जाता है। तो जनपदीय सभा जो देखने को मिलती है, सभा किस नाम से जानी जाती है? तो सभा बराबर संस्थागार, संस्थागार के नाम से जाना जाता है। अब, अब संस्थागार में सारे सारे कैंडिडेट शामिल हो गए हैं, तो इनको एक क्रम से बिठाना पंक्तिबद्ध, तो शासन सॉरी बैठक, बैठक व्यवस्था, बैठक व्यवस्था क्या कहलाती है? तो बैठक व्यवस्था को कहते हैं आसन पन्ना पक, आसन पन्ना पक, आसन पन्नापक के नाम से जाना जाता है। चूंकि जनपदों की सभा हुई तो कोई न कोई रीजन है, समझ लेते हैं हम बात चुनाव की कि जनपदों में से सर्वश्रेष्ठ एक राजा को चुना जाता है। अब ये जो चुनाव होता है, चुनाव जो होता है इनके अंदर, तो चुनाव के अंदर जो वोटिंग होती है, मतदान होता है, वो शलाकाओं के जरिए होता था। शलाकाएं एक लकड़ी की डंडी जिसके ऊपर रंग, विभिन्न रंग जैसे लाल है, हरा है, पीला है, इन विभिन्न रंगों के माध्यम से पताकाएं चिपका दी जाती थी। अगर किसी को वोट देना होता था तो उसके पक्ष में पताका ऊंची कर दी जाती थी विभिन्न कैंडिडेट के द्वारा। तो चुनाव जो होता था ये शलाका ग्राहपक के नाम से जाना जाता है। शलाका ग्राहपक, शलाका ग्राहपक के नाम से जाना जाता है। तो प्यारे साथियों, हमने इस चैप्टर के माध्यम से राजस्थान के जितने भी जनपद हैं डिटेल सहित हमने इनकी जानकारी ली है और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि इस चैप्टर से एक भी सवाल अपना बाहर नहीं जाने वाला है साथियों। और आगे की तैयारी के लिए, प्रतियोगिता के लिए प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपने बढ़िया से बढ़िया कमेंट्स जो आप जानना चाहते हैं हमसे, आप कमेंट्स बॉक्स में इसके बारे में भी लिखिए और लिंक जो अपना है इस चैनल का वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको इसका लिंक भी मिल जाएगा। साथियों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और सबसे ज़्यादा पढ़ाई में व्यस्त रहिए। धन्यवाद।